Assalamu alaikum. Hi friends and students, how are you? Uh, Chemistry class 9 chapter number 1 Fundamentals of Chemistry में लेक्चर नंबर 3 आज हम करने जा रहे हैं, जिसका टॉपिक है Atom. Atom ग्रीक लैंग्वेज के एक वर्ड एटमोस से लिया गया है और एटमोस की मीनिंग क्या है? इनडिविजिबल और इनडिस्ट्रक्टिबल, यानी ऐसा पार्टिकल जिसको हम और हिस्सों में या और ज़्यादा बांट नहीं सकते। तो यहाँ पर डेफिनेशन देखें, atoms are smallest particles of all matter और atoms are smallest particle which make all matter, यानी जो भी चीज़ें हम अपने इर्द गिर्द देखते हैं वो मैटर कहलाती हैं और मैटर जो है ना वो Atom से बने हुए हैं। एटम्स क्या हुए फिर? Atoms are basic unit of matter. तो मैटर की जो बेसिक यूनिट है वो Atom है। एटम्स जो हैं are define structure of elements, और जिन चीज़ों को हम एलिमेंटल फॉर्म में ज़ाहिर करते हैं वो एक खुला सा क्या होता है भाई, स्ट्रक्चर होता है। Atom यानी उनके स्ट्रक्चर को बयान करता है, तो इसी वजह से Atom जो है वो Element का एक डिफाइन स्ट्रक्चर है। हिस्टोरिकल बैकग्राउंड में देखते हैं Atom को। इन 5 बीसी डेमोक्राइटस एक ग्रीक फिलोसोफर थे जिन्होंने ये तसव्वुर दिया था कि Atom जो है ना वो एक इनडिविजिबल पार्टिकल या इनडिस्ट्रक्टिबल पार्टिकल है, यानी जिसको हम ज़्यादा सब पार्टिकल्स में नहीं बांट सकते। लेकिन लेटर इन नाइनटीन्थ सेंचुरी में जिस तरह Science की तरक्की हुई तो उसमें क्या थ्योरी आ गई, the atom was further divided into 3 sub particles. जो आजकल हम इसको पढ़ते हैं कि Atom को फर्दर 3 सब पार्टिकल्स में बांटा गया है। जिस तरह इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन Atom का वो सब पार्टिकल है जो नेगेटिवली चार्ज्ड होता है, and second one is proton. Proton is also sub atomic particle of atom which is positively charged, and the third one, the third particle, uh, subatomic particle of atom is neutron, which has no charge, means it is neutral and chargeless.
अच्छा बेटा, चलें Atom के बाद Molecule को डिस्कस करते हैं। अभी हम Molecules क्या होते हैं? Molecules are made up of atoms that are held together by a chemical compound. यानी केमिकल कंपाउंड, यानी हम यहाँ पर केमिकल बॉन्ड लिख लिख रहे हैं क्लियरिफिकेशन के लिए कि केमिकल बॉन्ड के ज़रिए जब एटम्स क्या होते हैं एक दूसरे के साथ मिलते हैं तो क्या बनाते हैं भाई, एक Molecule बनता है। ठीक है, तो हम बॉन्डिंग को तो चैप्टर नंबर फोर में डिस्कस करेंगे। यहाँ पर इस तरह हम Molecules को पढ़ रहे हैं कि molecule basically chemical bonding, chemical bond जो है ना एटम्स का जो बनता है तो उसके बाद एक Molecule हमें मिलता है या बनता है। सो Molecule क्या है? It is the smallest particle in a chemical element और कंपाउंड। और स्मॉलेस्ट पार्टिकल होता है किसी भी एक केमिकल Element या कंपाउंड का। उसके बाद देखें आगे आ, आगे क्लियर आएगी definition. When two or more same or different atoms chemically combined not in a fixed ratio by mass is called a molecule. यानी Molecule जब दो या दो से ज़्यादा सेम हो या डिफरेंट एटम्स हो, वो केमिकली कंबाइन हो, बट वो जो उनका रेशो हो वो फिक्स्ड बाय मास ना हो, तो उसको हम Molecule कहते हैं। तो यहाँ पर एग्जांपल देखें, वाटर Molecule. वाटर Molecule में हम देखें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन दो डिफरेंट क्या हैं, एटम्स हैं जो केमिकली कंबाइन होकर एक वाटर Molecule बना रहे हैं। और हम इस इनका रेशो देखें नॉट बाय मास, तो ये रेशो है टू रेशो वन, यानी दो हाइड्रोजन के एटम्स और एक ऑक्सीजन का Atom, तो ये बने टू रेशो वन। और इसी तरह अगर हम यहाँ पर देखें ग्लूकोज Molecule को, तो उसमें डिफरेंट हैं एटम्स लेकिन मोर देन टू हैं, सी सिक्स एच ट्वेल्व और ओ सिक्स। तो यहाँ पर अगर हम एटॉमिक रेशो निकालें तो six ratio twelve ratio six, तो इसको सिंप्लीफाई अगर हम करें सिक्स वन ज़ा सिक्स और सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व एंड अगेन सिक्स वन ज़ा सिक्स, तो ग्लूकोज का जो रेशो है वो है one ratio two ratio one. इसी तरह हाइड्रोजन को देखें, हाइड्रोजन के Molecule को यहाँ पर हमने लिखा है, Molecule क्या होता है भाई, सेम एटम्स जो केमिकली मिले उसको भी हम Molecule कहते हैं। तो इसी तरह देखें हाइड्रोजन सेम Molecule के साथ, सेम एटम्स के साथ मिलकर बना है, hydrogen and hydrogen covalently bonded होकर एक हाइड्रोजन Molecule बना रहे हैं। तो यहाँ पर अगर हम सिंपली इनका रेशो देखें तो वन रेशो वन होगा। और सल्फ़र Molecule को देखें, मॉलिक्यूलर जो फार्मूला होता है सल्फ़र का वो है एस एट, यानी सल्फ़र के आठ एटम्स जो है ना वो केमिकली कंबाइन होकर एक सल्फ़र का Molecule बनाते हैं।
अच्छा बेटा, टाइप के हिसाब से हम मॉलिक्यूल्स की अकसाम को अगर देखते हैं तो मॉलिक्यूल्स मोनो एटॉमिक होते हैं या डाई होते हैं, ट्राई, पॉली, होमो और हेट्रो इन नेचर। तो सबसे पहले हम मोनो एटॉमिक मॉलिक्यूल्स देख रहे हैं। मोनो का मतलब होता है एक, एक यानी they are all noble gases. जो भी मोनो एटॉमिक मॉलिक्यूल्स की कैटेगरी में आ रहे हैं ना मॉलिक्यूल्स, वो एक ही Atom के और वो नोबल गैसेस कहलाती हैं। जिस तरह के उनका ऑक्टेट या डुप्लेट पूरा होता है ना तो वो स्टेबल होती हैं। तो इसी वजह से हीलियम, नियॉन, आर्गन, क्रिप्टॉन, तो इस तरह के जो भी नोबल गैसेस हैं वो सभी मोनो एटॉमिक कहलाती हैं। डायटॉमिक जो मॉलिक्यूल्स होते हैं they contain only two atoms, यानी वो मॉलिक्यूल्स जिनमें सिर्फ दो एटम्स हों, और जिस तरह कार्बन मोनोऑक्साइड में सी एंड ओ दो हैं, एन टू एच टू यानी nitrogen molecule, hydrogen molecule and oxygen molecule. इसी तरह tri atomic molecules they contain only three molecules, three atoms, sorry यहाँ पर गलती से लिख लिया है मैंने, तो यहाँ पर हम इसको Atom लिख रहे हैं, ठीक है। यानी ट्राई मीन्स थ्री को कहते हैं और एटॉमिक एटम्स को, तो जो Molecule थ्री एटम्स के होंगे उनको हम क्या कहेंगे, ट्राई एटॉमिक मॉलिक्यूल्स। जिस तरह यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड देखें, ऑक्सीजन के दो और कार्बन का एक Atom है, तो ये हो गया ट्राई एटॉमिक। एच टू ओ में भी इस तरह ही है, सल्फर डाइऑक्साइड में भी इसी तरह से है। पॉली एटॉमिक मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं, जिन वो मॉलिक्यूल्स जिनमें तीन से ज़्यादा एटम्स हो, यानी जो तीन से ज़्यादा एटम्स के केमिकली कंबाइन हो। जिस तरह ओजोन देखें, ऑक्सीजन के यहाँ पर देखें तीन जो है ना वो क्या हैं, एटम्स हैं। तो चलें इसको हम यहाँ से काट लेते हैं क्योंकि ये ट्राई में आ रहा है। मीथेन को देखें, कार्बन का एक, हाइड्रोजन के चार, तो ये पांच एटम्स हो गए और ये क्या कहलाएगा, पॉलीएटॉमिक Molecule. इसी तरह अमोनिया, इसी तरह सल्फर Molecule. होमोएटॉमिक Molecule क्या होता है भाई, दे कंटेन, होमोएटॉमिक मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं, दे कंटेन सेम एटम्स, यानी जो सेम एटम्स के केमिकली कंबाइंड हो उनको हम Atom होमोएटॉमिक कहते हैं। जिस तरह हाइड्रोजन एक ही, यानी दोनों Atom जो है ना सेम ही है, हाइड्रोजन एंड हाइड्रोजन। इस तरह ओजोन देखें यहाँ पर, तो ये होमो ही है क्योंकि तीनों ऑक्सीजन के एटम्स हैं इसमें, फास्फोरस के चार एटम्स, सल्फर के आठ एटम्स, तो इनको हम होमो कहेंगे। होमो का मतलब होता है सेम, हेट्रो का मतलब होता है डिफरेंट। तो हेट्रो हेट्रो एटॉमिक मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं, दे कंटेन डिफरेंट एटम्स। जिस तरह ग्लूकोज का Molecule है, यहाँ पर डिफरेंट एटम्स हैं, कार्बन, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन। इसी तरह बेंजीन का Molecule है सी और एच, और इसी तरह वाटर Molecule है एच एंड ओ। तो ये डिफरेंट एटम्स की कॉम्बिनेशन में होते हैं। Hope that you understood the topic. इंशाल्लाह अगले नेक्स्ट टॉपिक में हम मिलेंगे। बहुत शुक्रिया।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।